प्यारे भग को सुनिएगा प्रेम से हम ज़ सुनाते हैं ये हम ज़ सुनाते हैं सामरी इस्त्री और येशु के बात बताते हैं हम भहिमा गाते हैं प्यारे भग को सुनिएगा प्रेम से हम ज़ सुनाते हैं ये हम जो सुनाते हैं सामरी इस्त्री और एशु के बात बताते हैं हम बहिमा गाते हैं इस जगत के पालन हाँ एशु की जय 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 का जब ये शु यहुदिया छोड के चले गलील के देश सबुन को सामरिया में करना था जरूर प्रवेश ये शु आते हैं सामरिया के तब एक नगर में वहाँ पड़ा सुखार नाम का एक अस्थान दगर में यहाँ अस्थान है सुनिये भक्तों उस भूमी के पास जिस्ते याकूब ने अपने पुत्र यूसुफ को दिया ठखास वहाँ वही पर है एक जो याकूब का कहलाया चारो तरफ है हरियाली और व्रिक्षो की छाया सुन्दर सिजगा को देखे जब ये शूरुक जाते हैं कामरी इस्त्री और ये शू की बात बताते हैं हम महिमा गाते हैं इस जगत के पालन हार ये शू की जय जय का जिस जगत के पालन हार ये शू की जय जय का राह कि ठके हुए ये शू आये पैदल चल कर फिर देखो बैठ गए याकूब के कुई पर इतने में एक इस्त्री सामरी जल भर ने आई वहा देखतर इशू को वो मन में सकुचाई इशू ने उस इस्त्री से देखो फिर है कहा मैं हूँ प्यासा है इस्त्री तू पानी मुझे पिला इस्त्री बोली मैं हूँ सामरी और यहोदे तू तो फिर फानी मांगी रहा है मुझे से भला क्यूँ तब इशू सामरी इस्त्री को देखो समझाते हैं कुछ वचन सुनाते हैं सामरी इस्त्री और इशू के बात बताते हैं हम महिमा गाते हैं इस जगत के पालन हार इशू की जय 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 तार इस जगत के पालन हार इशू की जय जय तार यदि तूस परमेश्वर का जानती वरतां कौन हु मैं जो पानी मांगू तू लेती पहचान फिर तू मांगती उससे वह तुझ जीवन का जल देता तेरी सोच से जात कहीं फिर वह तुझ को फल देता तब उस इस्त्री ने देखो ये शूप्रव से कहा तेरे पास जल भरने को बरतन कोई दिखना रहा पूमा तो गहरा है फिर जल कहां से तू पाया जीवन का जल तेरे पास में कहां से है आया तब ये शू प्रभूस इस्त्री को सही बात बताते हैं मतलब समझाते हैं सामरी इस्त्री और ये शू की बात बताते हैं हम मही मागाते हैं इस जगत के पॉलन हा ये शू की जय जय का इस जगत के पालन हा ये शुकी जय जय का प्रभु ये शुकी उस इस्त्री को वचन लगे समझाने कहने का है तात पर क्या उसको लगे बताने ये श्त्री शुकूई का जल जो कोई पीएगा उसकी प्यास बुझेगी नहीं और फिर प्यासा होगा लेकिन जो जल मैं दूगा उसको जो पीएगा वहाँ पिर अनन्त काल तक देखो प्यासा ना होगा परन जो जल मैं दूगा उसने सोता बन जाएगा जो अनन्त जीवन के लिए उसने उमणता जाएगा इस्त्री एशू से क्या कहती है फिर बतलाते हैं आये बतलाते हैं सामरी इस्त्री और एशू की बात बताते हैं हम महिमा गाते हैं इस जगत के पालन हा आये शू की जय जय कार इस जगत के पालन हा आये शू की जय जय कार ए प्रभु वह जल दे दे मुझे ताकि मैं न प्यासी हूँ और न फिर जल भरने के लिए इतने दूर मैं आओ एशू बोले अपने पती को बुला कि ला यहां पर मैं तो हूँ बिन पती की उस इस्त्री ने दिया है उत्तर एशू ने कह तू तो एकदम ठीक ही कहती है तू बोली की तू तो अब तक भी ना पती की है क्योंकि है इस्त्री तू तो पती पांच कर चुकी है अब तू जिसके साथ है वो भी तेरा ना पती है इस्त्री हो गई चक्त इशू जब उसे बताते है हाँ उसे बताते हैं सामरी इस्त्री और एशू की बात बताते हैं हम महिमा गाते हैं इस जगत के पालन हाँ ये शू की जय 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 ता कहती है सामरी इस्त्री मुझको लगता है तो भविश्वकता है प्रभु जो ऐसे कहता है हम सब के जो पूर बजते सब का है कहना इसती पहाड़ पतरते थे सब लोग अरा आधिना लेकिन ऐसा क्यों है हम से तुम सब का कहना यरसलेम में है वो जगां जां होती या राधिना एशो बोले हे नारी मेरी बात का कर बुश्वाँ अब तुम सब के लिए समय आने वाला है था पिर आगे क्या होता है बत्तों ये बतलाते हैं हाँ ये बतलाते हैं सामरी इस्त्री और एशो की बात बताते हैं हम महिमा गाते हैं इस जगत के पालन हाँ एशो की जय जय का इस जगत के पालन हाँ एशो की जय जय का एशो बोले तुम सब जिसको नहीं जानते हो करते हो उसकी अराधना उसे मानते हो हम अराधना उसकी करते जिसको हम जाने क्योंकि यहूदियों में से हैं उत्धार यही माने पैठा है उपर जो सर्ट में हम सब का उपिता अपने लिए ऐसे अराध को को है ढूंधता परमेशर आत्मा है उसके लिए यही है जरूरी उसकी अराधना हो आत्मा सच्छाई से पूरी जो लोग ऐसा करते हैं वे उत्धार को पाते हैं उत्धार को पाते हैं सामरी इस्त्री और एशुकी बात बताते हैं हम मही मागाते हैं इस जगत के पालन हा एशुकी जय जय का इस जगत के पालन हा एशुकी जय जय का इस्त्री ने कह मुझे पता है जब मसीह आएगा अब हम सब को सारी बाते ये समझाएगा एशुने तब इस्त्र से देखो फिर है कहा ए इस्त्री पहचान वही हूँ जो मैं बोल रहा इतने में फिर उसके चेले वापस आते हैं बात करते इस्त्री से देख सब चकित हो जाते हैं चेलों में से किस दिन पूछा तू क्या चाहता है इसलिए दूसर इस्त्री से पाती करता हैं फिर इस्त्री अपना घड़ा छोड़ कर गई बताते हैं आ गई बताते हैं सामरी इस्त्री और एशुकी पात बताते हैं हम महिमा गाते हैं इस जगत के पाल नहार ये शू की जैजेता वहस्त चल कर इस तरे पहुचे नगर में आ करके लोगों से वहां कहने लगी है पास बुला करके आओ एक मनुष्य को देखो बाते मुझे से किया मैंने जो कुछ किया है उसने सब कुछ बता दिया कही यही तो मसी नहीं है उसको पहचानू सच कहती हूँ मैं तुम सब से बात मेरी मानू तब सब लोग निकल के नगर से अपने आते हैं एशु जहां है वे सब उसके पास में जाते हैं फिर चेले एशु से बिन्ती करने लग जाते हैं सामरी इस्त्री और ये शुकी बात बताते हैं हम महिमा गाते हैं इस जगत के पालन हा ये शुकी जय जय का इस जगत के पालन हा ये शुकी जय जय का चेले बोले है रब्बी तू कर ले कुछ भोजन इशु चेलों से फिर अपने कहने लगे वचन मेरे पास खाने के लिए ऐसा है भोजन जिसे जानते नहीं हो तुम सब कैसा है भोजन तब चेले सब आपस में करते हैं यह बात उसके लिए क्या कोई कुछ लाया है अपने साथ एशु ने तब उनसे कहां मैं भोजन वही करूं अपने भेजने वाले के इक शान सार चलूं और उसका काम पूरा मैं करूं यह शूबत लाते हैं कामरी इस्त्री और एशु की बात बताते हैं हम महिमाद आते हैं इस जगत के पालन हाँ यह शूब की जय जय कार तुम कहते हो कटनी होन को चार माह रह जाएं खेत पक्चुके कटनी के लिए देखो आंको उठाएं और काटनी वाला अपने मज़ दूरी पाता हैं फल अनंत जीवन काई कट्ठा करता जाता हैं काटने वाले और पोने वाले दोनों खल पाएं और फिर दोनों मिल करके देखो आनंद उठाएं मैंने तुमें वाखेत काटने को है भेज दियां जिसने तुमने परिश्रम बिलकुल भी नहीं कियां सब चेलों को एशू अपनी बातें समझाते हैं कामरी इस्त्री और एशू के बात बताते हैं हम मही मागाते हैं इस जगत के पाल नहार एशू की जय जयकार कहते हैं ये शूक की परिश्रम जो दूसरे कियें और तुम उनके परिश्रम के ठलके भागी हैं आगे की अब बातें सुनिये भबतों सब चितलाएं हुवो वहाँ पर क्या मैं आप सबसे हूं रही बताएं उस इस्त्री के कहने से जो आये शुके पाल नगर के बहुत से सामरियों ने उस पिकिया विश्वा क्योंकि उस ने गवाही दी थी नगर के लोगों से मैंने जो भी किया है अब तक सब है पतां से या सुनकर नगर के लोग बहुत से मन को फिराते हैं हाँ मन को फिराते हैं सामरी इस्त्री और एशुकी बात बताते हैं हम महिमा गाते हैं इस जगत के पालन हाँ एशु की जय जय कार इस जगत के पालन हाँ एशु की जय जय कार एशु से तब कहने लगे वैं सब बिनती करके नई नई हम बात सिखा यहां पे रह करके उसके वचन के कारण देखो और नगर के लोग उस पे किये विश्वास और बहुतों का मिट गया रोग उस इस्त्री से नगर किवासे देखो कहते हैं अब हम तेरे कहने से विश्वास न करते हैं क्योंकि अब तो हमने अपने आप ही देखा हैं जान गए उतार करत सच मुचिया जगत का हैं फिर दो दिन बात वहां से एशु गलिल को जाते हैं सामरी इस्त्री और एशु की बात बताते हैं हम महिमा गाते हैं इस जगत के पालन हा एशु की जय जय कार इस जगत के पालन हा एशु की जय जय कार एशु अपने आप ही देखो साक्षी देते हैं अपने देश में भविश्वक्त नहीं आडर पाते हैं एशु गलील आगे जब लोग संदे साँ पाई सब गलीली आनन्द से भर कर उससे मिलने आये एशु जो काम किये थें सबी गलीली देखे थे क्योंकि वे वहां गे थें एशु मसीहा हम सब का जगत में आया हैं जिसके वचन को सुन लोगों ने मन को फिराया हैं चंगाई के लिए वहां बहुत से लोग आजाते हैं हाँ लोग आजाते हैं सामरी इस्त्री और एशु की बात बताते हैं हम महिना गाते हैं इस जगत के पॉलन हाँ एशु की जय जय का इस जगत के पॉलन हाँ एशु की जय जय का